आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर हम सभी विश्व कल्यान कारी आत्मे हैं हमने कभी सोचा भी नहीं था कि स्वयम भगवान आकर हमें इतना उचा उठाएगा और कहेगा कि बच्चे तुम विश्व का कल्यान करो हम तो केवल अपने कल्यान की ही सोचते थे वो भी नहीं कर पाते थे लेकिन बाबा ने हमारा लेविल इतना उचा उठा दिया अपने भाग्य पर जरा घर्व करें हमें उसने आकर याद दिलाया तुम पूरवज हो तुमें सभी के दुख हरने हैं ये सारा संसार तुम्हारा परिवार है हम अपने से पूछें क्या हमने अपने अंदर ऐसी स्रेश्ट भावना धारन की है भावा ने हमें स्पस्ट कर दिया तुमें ही सब को दुखों से दूर करना है तुमें ही सब का कल्यान करना है तुमें ही सब को मुक्ति और जीवन मुक्ति का वरदान देना है तुम आधार मोर्थ हो और उद्धार मोर्थ हो तो सोचें जिनके उपर इतनी बड़ी जिम्मेदारी हो, क्या वो कभी व्यर्थ में रह सकते हैं? कदा भी नहीं. दुनिया में भी कोई बहुत बड़ा जिम्मेदार व्यक्ती हो. प्रेजिडेंट प्राइमिनिस्टर या किसी कमपनी का हैड क्या वो चचचोटी बातों में अपना समय व्यतीत करेगा? क्या वो व्यर्थ सुनने में सदा विजी रहेगा? क्या वो सारा दिन टीवी के आगे बैठा रहेगा? क्या वो व्यर्थ की गपसप में अपने अनमौल स समय कुनस्ट करेगा कदा भी नहीं हमारे उपर तो स्वयम भगवान ने जिम्मेदारी रखी है तो जरा एकांत में स्थित होकर अपने से बाते करें क्या हम अपने कर्तव्यों को निभा रहे हैं हमें सारे संसार का खल्यान करना है हम किसी के लिए भी इर्षा, द्वेस, वैर, भाव, बदले की भावडा किसी को दुख देने की इच्छा, किसी को गिराने की इच्छा नहीं रख सकते क्योंकि जिने हम गिराएंगे, जिने हम दुख देंगे, जिने हम डिस्तर्ब करेंगे उनका कल्यान कुने हमें ही करना पड़ेगा तो हम स्वयम को भरपूर करें स्वयम को महान बनाएं हम अपनी भावनाओं को सुद्ध करें सब के लिए कल्यान की भावनाधारन करें हम अपनी महनताओं को पहचाने अपने हिर्दे को इतना सुद्ध करें कि किसी के लिए भी हमारे चित में असुख भावनाएं ना हो निरंतर हमसे सुख भावनाओं के वाइब्रेशन सारे ही संसार को मिलते रहें बस यही हमसे भाबा चाहता है और यही हमें निशी दिन करते चलना है परिष्थिती जीवन में चाहे कितनी भी आ जाएं बस हमें इतना द्यान रखना है कि हम इसमर्ति स्वरूप होकर रहें लेकिन इसके लिए बहुत आवश्यक्ता होगी बार-बार अभ्यास करने की अगर हम बार-बार अभ्यास नहीं करेंगे तो परिस्थिति हमें सब कुछ भुला देंगी विस्मृत कर देंगी क्या-क्या इसमर्ति में रखना है हमें परिस्थितियों से अधीक सक्ति साली मैं हूँ मैं मास्टर सर्व शक्तिवान हूँ स्वयम भगवान मेरा साथी है ये परिस्थिति आई है मुझे और पावरफुल बनाने के लिए ये चेलेंज मेरे सामने आया है और पाँचवी बाद ध्यान रखें ये परिस्थिति भी जल्द ही समाप्त हो जाएगी इस तरह है यदि हम अपने चित को सरल करना सीख जाएं तो कोई भी परिस्थिति हमारी स्थिति को बिगाड नहीं पाएगी आज सारा दिन हम सारे संसार के कल्यान के लिए सकास देने का काम करेंगे और ये दोनों स्वमान सारा दिन प्रैक्टिस में लाएंगे मैं भूरवज हूँ, विश्व कल्यान कारी हूँ अब मुझे सब को पवित्र वाइब्रेशन्स देने हैं तो कैसे देंगे? मैं पवित्रता का सुर्य हूँ, या पवित्रता की देवी हूँ बहुत पवित्र हूँ, पुन्यात्मा हूँ परमधाम से पवित्रता के सागर, बाबा के पवित्र वाइब्रेशन्स मुझ में समा रहे हैं और मुझ से चारों और फैल रहे हैं संकल्प कर दें सभी को सुक्ष्यान्ति प्राप्त हो। सभी सफलता के मार पर आगे बढ़ें। सभी का जीवन निर्विग्न हो जाए। आज साला दिन यह अभ्यास चालू रखेंगे। ओश्यान्ति